पालघर साधु हत्याकांड की होगी सीबीआई जांच, याचिका की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, हमें कोई आपत्ति नहीं। साल 2020 में पालघर में दो साधुओं और एक अन्य शख्स की भीड़ द्वारा पीट पीट कर हत्या किए जाने के मामले में सीबीआई जांच का रास्ता साफ हो गया है। सुप्रीम कोर्ट ने मामले की सीबीआई जांच की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा, उसे इस जांच पर कोई आपत्ति नहीं है। सरकार को हल्फनामा दाखिल करने का निर्देश। सुप्रीम कोर्ट ने 14 अप्रैल को अगली सुनवाई से पहले महाराष्ट्र सरकार से इस मामले पर एक हल्फनामा दाखिल करने को कहा है। कोर्ट ने कहा है कि सरकार हल्फनामा दाखिल करे कि मामले को सीबीआई जांच के लिए भेजा जा रहा है। एजेंसी ने दिया सकारात्मक जवाब। मामले की सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने सीबीआई से पूछा कि क्या एजेंसी कथित लिंचिंग मामले की जांच के लिए तैयार है, जिस पर जांच एजेंसी सकारात्मक जांच एजेंसी ने सकारात्मक जवाब दिया। महाराष्ट्र सरकार पहले ही जता चुकी है अपनी सहमति। महाराष्ट्र की सरकार एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली सरकार पहले ही पूरे मामले की सीबीआई जांच को लेकर सहमति दे चुकी है। पिछले ही हफ्ते कोर्ट को इस बारे में जानकारी दे दी गई थी। इससे पहले महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली सरकार ने कहा कि सीबीआई जांच की जरूरत नहीं है। क्या था पूरा मामला? 16 अप्रैल 2020 की रात को पालघर के गांव में भीड़ ने पुलिस की मौजूदगी में दो साधुओं की कार रोकी और उन पर हमला कर दिया। इस दौरान पीट पीट कर उनकी हत्या कर दी गई। मृतकों की पहचान चिकने महाराज कल्पवृक्ष गिरी सत्तर और सुशील गिरी महाराज उम्र पैंतीस और नीलेश तेलगड़े उम्र तीस के रूप में की गई है। नीलेश कार चला रहा था।